तो हेलो हाय एवरीवन, वेलकम है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो एक बार फिर से पहुंच चुका हूं मंडी और यहां पर आप देख पा रहे हैं जो कि मंडी का आप व्यू फ्रंट साइड से आप देख पा रहे हैं। यहाँ पर काफ़ी आसानी से बढ़ेंगे गाय की तरफ और एक एक करके काफ़ी सारी गाय की डिटेल जानेंगे, तो बने रहे वीडियो में आखिरी तक। यहाँ पर गाय भी आप देख पा रहे हैं काफ़ी आसानी से एक लाइन में, और जो कि ये सब गाय हाई मिल्किंग में से लगभग 20 लीटर के प्लस वाली गाय यहाँ पर आपको काफ़ी सारी देखने को मिल रहा है। तो आगे आपको जो कि 20 से नीचे वाली गाय की भी डिटेल जानेंगे, तो बने रहे वीडियो में आखिरी तक। और जैसा कि आपने पढ़ा जो कि आपको थंबनेल में आपको देखने को मिला होगा कि पच्चीस हज़ार तक में भी यहाँ पर गाय काफ़ी आसानी से इस मंडी में मिल जाता है। तो यहाँ पर हाई मिल्किंग से ये गाय आप देख पा रहे हैं यहाँ पर काफ़ी आसानी से। तो बढ़ेंगे कुछ और गाय की तरफ और कुछ और गाय की डिटेल जानेंगे जो कि 20 लीटर के अंदर वाली गाय की डिटेल जानेंगे। तो एक एक करके काफ़ी सारी गाय की डिटेल जानने का कोशिश करेंगे। तो बढ़ेंगे गाय की तरफ। ये मंडी जो कि हाजीपुर में ये मंडी लगता है, हाजीपुर रेलवे स्टेशन से लगभग चार किलोमीटर की दूरी पर ये मंडी उपस्थित है। तो यहाँ पर ये पहली गाय आप देख पा रहे हैं स्क्रीन के ऊपर जो कि छह दांत में से इस गाय की डिटेल बतलाई जा रही है। सोलह लीटर दूध की कैपेसिटी दोनों टाइम का इस गाय के अंदर बतलाया जा रहा है। गाय की अडर की बनावट पीछे साइड से आप देख पा रहे हैं जो कि काफ़ी आसानी से। और एक बार मैं दूसरी साइड से भी गाय को दिखलाना चाहूँगा। डिमांड की बात करें तो छियासठ हज़ार रुपये इस गाय का डिमांड रखा गया और, और आगे आपको कम प्राइस वाली गाय की भी डिटेल देखने को मिलेगा। तो बने रहे वीडियो में आखिरी तक। मेल बच्चा के साथ में ये गाय आपको देखने को मिल रहा है और यहाँ पर दूसरी साइड से भी काफ़ी आसानी से आप गाय को देख पा रहे हैं, जो कि ये गाय आपको छियासठ हज़ार पर डिमांड रखा गया, दाम में कम बेस हो जाएगा। और आगे और भी काफ़ी सारी गाय का डिटेल देखने को मिलेगा और जो कि फिक्स प्राइस नहीं होता, मंडी में रेट भाव होता है, इस वजह से फिक्स प्राइस नहीं होता, इस वजह से डिमांड कुछ ज़्यादा ही देखने को मिलता है। तो यहाँ पर एक और गाय जो कि दांत में मिली हुई, इस गाय की भी डिटेल बतलाई जा रही है और सत्रह से अठारह लीटर दूध की कैपेसिटी इस गाय के अंदर बतलाया जा रहा है। पीछे साइड से गाय को आप देख पा रहे हैं काफ़ी आसानी से। डिमांड की बात करें तो इकहत्तर हज़ार रुपया इस गाय का डिमांड रखा गया है, जो कि दाम में कम बेस हो जाएगा। यहाँ पर साइड से भी मैं आपको दिखलाने का कोशिश कर रहा हूँ। फीमेल बच्चा के साथ में ये एक प्लस पॉइंट है इस गाय के साथ में, जो कि फीमेल बच्चा है। यहाँ पर बच्चा को भी आगे की तरफ आप देख पा रहे होंगे। तो बढ़ेंगे कुछ और गाय की तरफ और ये गाय लगभग आपको पचास से पचपन हज़ार के समथिंग में काफ़ी आसानी से इस टाइप की गाय आपको मिल जाएगा इस मंडी में। पंद्रह लीटर के समथिंग वाली गाय काफ़ी आसानी से मिल जाएगी। तो यहाँ पर एक और गाय आप देख पा रहे हैं स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि दांत में मिली हुई इस गाय की डिटेल बतलाई जा रही है। चौदह लीटर दूध की कैपेसिटी दोनों टाइम का इस गाय के अंदर बतलाया जा रहा है। डिमांड की बात करें तो चौवन हज़ार रुपया इस गाय का डिमांड रखा गया, जो कि दाम में कम बेस हो जाएगा। ये मंडी जो कि Jarua pashu mandi के नाम से जाना जाता है, हाजीपुर हाजीपुर के समथिंग हाजीपुर में ही ये मंडी पड़ता है। तो यहाँ पर चौवन हज़ार रुपया इस गाय का डिमांड रखा गया है। मेल बच्चा के साथ में ये गाय आपको देखने को मिल रहा है। एक बार मैं पीछे साइड से आपको दिखलाने का कोशिश कर रहा हूँ और दूसरी साइड से भी एक बार मैं आपको दिखलाने का कोशिश कर रहा हूँ। तो इस टाइप की गाय काफ़ी आसानी से आपको मिल जाएगा इस मंडी में। और ये गाय लगभग जब रेट भाव होगा तो हमारे अंदाज से चालीस से पैंतालीस हज़ार की समथिंग में काफ़ी आसानी से आपको मिल जाएगा। तो बढ़ेंगे कुछ और गाय की तरफ, कुछ और गाय की डिटेल जानेंगे। तो यहाँ पर एक और गाय जो कि देखने को मिल रहा है स्कैन के ऊपर, थोड़ी बूढ़ी गाय में से ये गाय आपको देखने को मिल रहा है। दांतों में मिली इस गाय की डिटेल बतलाई जा रही है। लगभग ये गाय तीसरी से चौथी बयान की हो सकती है। सत्रह लीटर दूध की कैपेसिटी इस गाय के अंदर बतलाया जा रहा है। गाय को काफ़ी आसानी से आप देख पा रहे हैं, घुमा के दिखलाया जा रहा है। डिमांड जो कि काफ़ी हाई प्राइस बतलाया गया, पचहत्तर हज़ार रुपया इस गाय का डिमांड रखा गया, लेकिन दाम में कम बेस हो जाएगा। लगभग साठ हज़ार की समथिंग में काफ़ी आसानी से, साठ से पैंसठ हज़ार की समथिंग में काफ़ी आसानी से ये गाय आपको मिल जाएगा। फीमेल बच्चा के साथ में ये गाय है, इस वजह से डिमांड कुछ और भी ज़्यादा देखने को मिल रहा है, जो कि गाय को काफ़ी आसानी से पीछे साइड से भी आप देख पा रहे हैं। तो बढ़ेंगे कुछ और गाय की तरफ और कुछ और गाय की डिटेल जानेंगे, जो कि हाई प्राइस बतलाया जाता है, लगभग बीस हज़ार पंद्रह हज़ार बढ़ा के ही बतलाया जाता है। और दूध भी जो कि फिक्स नहीं बतलाया जाता, दूध भी लगभग तीन लीटर चार लीटर तक बढ़ा के भी बतलाया जाता है गाय के अंदर में। तो यहाँ पर एक और गाय जो कि आप देख पा रहे हैं स्कैन के ऊपर, दांतों में मिली हुई इस गाय की डिटेल बतलाई जा रही है। चौदह लीटर दूध की कैपेसिटी दोनों टाइप का इस गाय के अंदर बतलाया जा रहा है। डिमांड की बात करें तो पचपन हज़ार रुपया इस गाय का डिमांड रखा गया है। मेल बच्चा के साथ में ये गाय आपको देखने को मिल रहा है। पीछे साइड से अडर की बनावट भी आप देख पा रहे हैं और गाय को घुमा के आपको दिखलाया जा रहा है। लगभग चालीस हज़ार की समथिंग में काफ़ी आसानी से इस मंडी में इस टाइप की गाय मिल जाएगी, जो कि प्राइस पचपन हज़ार रुपया बतलाया जा रहा है, लेकिन रेट भाव होने पर रेट जो कि काफ़ी कम हो जाएगा। तो बढ़ेंगे कुछ और गाय की तरफ, कुछ और गाय की डिटेल जानेंगे। तो यहाँ पर एक और गाय देखने को मिल रहा है, तो एक और गाय की तरफ एक बार कैमरा घुमाना चाहूँगा। यहाँ पर एक और गाय जो कि स्कैन के ऊपर आप देख पा रहे हैं, दांत में मिली इस गाय की डिटेल बताई जा रही है। दस लीटर दूध की कैपेसिटी इस गाय के अंदर बतलाया जा रहा है। लगभग इस गाय का डिमांड अभी फिलहाल इकतालीस हज़ार रुपये बतलाया जा रहा है, लेकिन हमारे अंदाज से ये गाय आपको तीस हज़ार के समथिंग में काफ़ी आसानी से मिल जाएगा। मेल बच्चा के साथ में ये गाय आपको देखने को मिला, तीस हज़ार के अंदर में ये गाय मिल जाएगा, जो कि दूध कुछ खास देखने को नहीं मिल रहा है। मेरे अंदाज से पच्चीस से तीस हज़ार के बीच में ये गाय मिल जानी चाहिए, जो कि दूध दस लीटर बतलाया जा रहा है, लेकिन हमारे अंदाज से आठ लीटर भी ये गाय दूध नहीं निकाल पाएगी। और इस मंडी में आपको ऐसा नहीं है कि तीस हज़ार तक में गाय नहीं मिलेगी, तीस हज़ार तक में काफ़ी बेहतरीन गाय मिल जाएगी। इस मंडी में दस लीटर बारह लीटर वाली गाय मिल सकती है। तो इस मंडी में आप ज़रूर आए और रेट भाव करके गाय ज़रूर परचेज करें। तो बढ़ेंगे कुछ और गाय की तरफ, कुछ और गाय की डिटेल जाने। तो यहाँ पर एक और गाय जो कि दांत में मिली, इस गाय की भी डिटेल बताई जा रही है। तेरह लीटर दूध की कैपेसिटी दोनों टाइम का इस गाय के अंदर बतलाया जा रहा है। डिमांड की बात करें तो छियालीस हज़ार रुपये इस गाय का डिमांड रखा गया। लगभग मेरे अंदाज से तीसरी बयान की ये गाय होगी और काफ़ी वीक ये गाय आपको देखने को मिला है। खान पीन में जो कि मेंटेन नहीं रखने पर इस टाइप की गाय हो जाती है तीसरी बयान होते होते। तो यहाँ पर देख पा रहे अडर की बनावट पीछे साइड से छियालीस हज़ार रुपये इस गाय का डिमांड रखा गया है। मेल बच्चा के साथ में ये गाय आपको देखने को मिल रहा है। ये भी गाय काफ़ी आसानी से तीस हज़ार के समथिंग में मिल जाएगा। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। उससे पहले कहना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले, बेल आइकन को भी दबा ले, ताकि इस तरह का नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले मिल सके।